Hello student, welcome to my channel The Literary Guy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे the tragedy of Cato by Joseph Addison. तो ये जो प्ले है वो कैटो द यंगर, जो कि एक रोमन सीनेटर था और सपोर्टर ऑफ रिपब्लिकन पार्टी था, उसके लाइफ के जो आखिरी दिन थे उसके बारे में है और इसे लिखा है Joseph Addison ने। तो ये ट्रेजेडी में जाने से पहले हम लोगों को जो एज था, जिस एज से Joseph Addison बिलोंग करते थे और जिस एज से Joseph Addison आते थे, पहले हम लोगों को उस एज के बारे में जानना पड़ेगा कि वो एज कैसा था और कैसे ये प्ले प्रोड्यूस हुआ और लिटरेरी फीचर्स क्या थे उस एज के। तो पहले हम लोग social background, historical background and then literary features of the age देखेंगे, उसके बाद हम इस ट्रेजेडी की समरी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम historical background of the age की बात करें, मतलब सिंपल भाषा में कहें तो Joseph Addison जिस एज से बिलोंग करते थे, तो Joseph Addison जिस एज से बिलोंग करते थे उसको कई क्रिटिक्स कई नामों से बुलाती है। जैसे कुछ क्रिटिक्स बोलती है कि Joseph Addison एटीन सेंचुरी जो एज है, क्लासिकल एज, उससे बिलोंग करते थे। और अगर आप एडवर्ड एल्बर्ट पढ़ोगे हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, तो वो कहते हैं कि Joseph Addison age of pope से बिलोंग करते थे। और अगर आप विलियम जे लॉन्ग को पढ़ेंगे तो उन्होंने कहा है कि Joseph Addison जो थे वो एक्चुअली ऑगस्टन एज से बिलोंग करते थे, which means that they are same, यानी क्लासिकल एज को ही ऑगस्टन एज बोलते थे। और इसका जो टाइमलाइन है वो 1700 टू 1750 तक का बोला गया है। तो पहले हम देखेंगे कि इस एज का जो सोशल बैकग्राउंड है और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, यानी उस एज में क्या-क्या घटना घटा था, उसको हम पहले देखे थे, देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो उस एज का जो सबसे बड़ा फीचर्स था वो था rise of political parties. Rise of political parties, यानी इससे पहले इंग्लैंड में पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, लेकिन इस एज में पहली बार हम लोगों को दो पॉलिटिकल पार्टियां दिखती है। एक तो था विग जो कि पार्लियामेंट का पार्टी था, और एक, एक था टोरी जो था किंग और क्वीन, क्वीन का पार्टी। अब ये पार्टी सिस्टम आया कैसे? ये पार्टी सिस्टम आया चार्ल्स the first के कार्यकाल के दौरान। जब चार्ल्स द फर्स्ट इंग्लैंड के राजा थे तो इंग्लैंड का जो रूलिंग क्लास है वो दो दो क्लास में डिवाइड हो गया, एक पार्लियामेंट और एक किंग। तो किंग के साथ थे लॉर्ड्स एंड जो जमींदार थे और पार्लियामेंट के साथ थे जो एरिस्टोक्रेट थे। तो पार्लियामेंट और किंग के साथ जो युद्ध हुआ उसमें पार्लियामेंट जीत गया। तो उस वजह से दो पार्टियों में डिवाइड हो गया, एक विग जो था पार्लियामेंट का पार्टी और रिपब्लिकन पार्टी और एक टॉरी जो कि था एरिस्टोक्रेटिक किंग का पार्टी। और इस समय वो जो दो पॉलिटिकल पार्टियाँ थे उन लोगों के बीच हर वक्त दंगे और हर वक्त द्वंद्व लगा रहता था। तो ये था पहला फीचर्स। दूसरा जो फीचर्स है उस एज का वो था वार ऑफ स्पेनिश सक्सेशन। अब ये क्या है? तो उस समय में जो सबसे बड़ा एम्पायर था वो था स्पेनिश एम्पायर। और अगर किसी को पूरे यूरोप में अपना सिक्का चलाना होता था तो उसको स्पेन को कंट्रोल करना था। तो इसीलिए जब स्पेन में कौन नेक्स्ट राजा होगा इसके बारे में कॉन्फ्लिक्ट होने लगा, तो फ्रांस का जो बुर्बो डायनेस्टी था वो उसने बोला कि हमारा जो वंश वंश का लोग है वो बैठेगा स्पेन के सिंहासन में, और ब्रिटेन ब्रिटेन बोला कि नहीं नहीं, वो हमारे हमारे सपोर्टर जो है arch duke Charles of Austria वो सिंहासन में बैठेंगे। तो इस वजह से करीब सेवन सेवनटीन हंड्रेड वन टू 1714 तक ये वार चला फ्रांस और इंग्लैंड के बीच। अल्टीमेटली एक ट्रीटी हुआ, ट्रीटी का नाम था ट्रीटी ऑफ यूट्रैक, एंड उसके बाद बुर्बो डायनेस्टी का एक राजा बैठ गया। लेकिन उसमें इंग्लैंड को बहुत ज्यादा मात्रा में उसका कंट्रोल स्पेनिश एम्पायर पर हो गया और इसको एक सक्सेस की तरह भी देखा जाता है। थर्ड जो फीचर्स है उस एज का वो था एक्ट ऑफ सेटलमेंट। अब ये क्या है? एक्ट ऑफ सेटलमेंट एक एक्ट है और कानून है जो इंग्लैंड के पार्लियामेंट में पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट ने ले आया था। और इस एक्ट के मुताबिक जो सिंहासन में बैठेगा इंग्लैंड का वो प्रोटेस्टेंट ही होना चाहिए। मतलब प्रोटेस्टेंट के अलावा अगर कोई दूसरा सेक्ट, प्रोटेस्टेंट मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि प्रोटेस्टेंट है क्रिश्चियन रिलीजियन का एक सेक्ट, जैसे इस्लाम का होता है शिया सुन्नी, हिंदू का होता है वैष्णव और शिवाय, उसी तरह जो क्रिश्चियनिटी है वो क्रिश्चियनिटी दो भागों में डिवाइड हो गई थी, एक प्रोटेस्टेंट और एक रोमन कैथोलिक। तो इस एक्ट के बाद जो राजा होगा या रानी होगी वो प्रोटेस्टेंट ही होगा। अगर प्रोटेस्टेंट छोड़कर कोई रोमन कैथोलिक हो गया तो उसका जो एलिजिबिलिटी है राजा या रानी बनने का, वो वहीं वक्त से खत्म हो जाता है। और जो नेक्स्ट फीचर्स है वो है the spirit of the age, यानी वो एज का जो स्पिरिट है, यानी आम आदमी का जो फीलिंग है और मेंटेलिटी है और सेंसिबिलिटी है, वो कैसा था। उसको अगर हम देखें तो इस एज में हम हम लोगों को दिखेगा कि एक रिएक्शन और रिएक्शन ऑफ रेस्टोरेशन सेंसिबिलिटी, और इस एज में लगभग स्टेबिलिटी था, शांति था और ग्रोथ देखा गया उस एज में। और हालाँकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं आया था, लेकिन फिर भी एक कंफर्टेबल एरिस्टोक्रेटिक शासन वहाँ तक चला। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बाद अब हम देखेंगे literary features of the age. Literary features यानी कि उस वक्त पे लिटरेचर में कौन-कौन सा ट्रेंड चल रहा था। तो फर्स्ट जो पॉइंट है हमारा वो है प्रीडोमिनेंस ऑफ प्रोज। अगर आप लिटरेचर के स्टूडेंट हो और आप लिटरेचर पढ़ा है, हिस्टोरी ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पढ़ा है खासकर, तो आप लोग एक फीचर्स देखेंगे कि हर एक एज जो है, साहित्य का हर एक एज पोइट्री से यानी पद्य से शुरू होता है, कभी गद्य से शुरू नहीं होता, ठीक है। लेकिन इस एज में इतना ज्यादा प्रोज लिखा गया है कि पोइट्री का मतलब पोइट्री है लेकिन पोइट्री उस अमाउंट पर लिखी नहीं गई है जो कि पिछले एज में लिखी गई थी। अगर आप ओल्ड इंग्लिश से शुरू करोगे और old English, middle English, Elizabethan English, age of Milton, आप लोगों को पोइट्री दिखेगा कि पोइट्री डोमिनेट कर रहा है प्रोज के ऊपर। लेकिन इस एज में आप लोगों को दिखेगा कि प्रोज डोमिनेट कर रहा है पोइट्री के ऊपर। उसके बाद पोइट्री था, ऐसा नहीं था कि पोइट्री नहीं था, पोइट्री था। पोइट्री में आ, हम लोगों को मिलेगा अलेक्जेंडर पोप। तो अलेक्जेंडर पोप हीरोइक कपलेट के मास्टर कहे जाते हैं। अब हीरोइक कपलेट क्या है? हीरोइक कपलेट है दो लाइन आयम्बिक पेंटामीटर का, जिसको, जिसका जो लास्ट वर्ड है वो मैच करता है, तो इसको कपलेट कहते हैं। अब कपलेट को हीरोइक कपलेट क्यों कहते हैं? क्योंकि इस जो कपलेट का जो स्टाइल है, इस स्टाइल का पहला, सबसे पहला जो यूज किया गया था वो हीरोइक पोएट्री में किया गया था। और आप लोगों को पता है कि हीरोइक पोएट्री किसने चालू किया था? ड्राइडन ने। तो ड्राइडन हीरोइक पोएट्री में इस कपलेट का यूज किए थे। So that's why in this age we have seen a lot of use of heroic couplet. Next जो है वो है पॉलिटिकल राइटिंग। अब ये नॉर्मल है कि जिस एज में पॉलिटिकल पार्टियाँ आ रही है, विग्स एंड टॉरी, तो ये नॉर्मल है कि वहाँ पर पॉलिटिकल राइटिंग ज्यादा होगा। एक भी राइटर ऐसा नहीं था जिसको पॉलिटिकल एनवायरनमेंट से इन्फ्लुएंस नहीं मिला हो। Jonathan Swift, Alexander Pope, even एडिसन भी उस एनवायरनमेंट से इन्फ्लुएंस थे, बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंस थे। एक भी राइटर ऐसा नहीं था कि जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट से अलग हो। जो थर्ड पॉइंट है वो है राइटिंग एज ए प्रोफेशन। इससे पहले जो राइटर होते थे, ऑथर होते थे, उन लोगों को वो लिखते थे अपने पैट्रॉन जो होते थे, जो उनको स्पॉन्सर करता था उसके लिए। मतलब आ, मतलब सपोज कीजिए कि आप राइटर हैं और आप कुछ लिखना चाहते हैं, तो अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आपका जो स्पॉन्सर है, मतलब आप जो जो बड़ा आदमी है, वो अगर पैसे नहीं देगा तो आप लिख नहीं सकते। अगर और, और वो पैसे दे रहा है तो आप किसके बारे में लिखोगे? आप उसके बारे में लिखोगे। जैसे कि जो हमारा चौसर थे, चौसर किसके लिए लिखते थे? जॉन ऑफ गंट के लिए, क्योंकि जॉन ऑफ गंट उनका पैट्रॉन था। स्पेंसर भी। तो till the age of 18th century all the writer are writing, were writing for the patron, not for himself. So writing और लिखना पेशा नहीं था, राइटिंग था शौक की तरह यूज करते थे। लेकिन इस एज से राइटिंग एक प्रोफेशन बन गया, राइटिंग एक काम बन गया जो आप लिख कर कमा सकते हो। ठीक है, तो इस तरह अलेक्जेंडर जो पोप है उसको कहते हैं फर्स्ट इंग्लिश प्रोफेशनल राइटर, यानी उसने राइटिंग को ही अपना काम बनाया कि हम लिखेंगे और लिखने के बाद पैसा कमाएँगे। सो, इस एज से ही वो शुरू हुआ। उसके बाद हम लोग को आता है the age of club and coffee house. जिस एज में भी पॉलिटिकल चीजें ज्यादा होंगी उस एज में कॉफी एंड क्लब का जो भूमिका है वो बढ़ जाएगी। तो नॉर्मली इस एज में भी हम लोगों को क्लब और कॉफी हाउसेज बहुत मिलेंगे, जैसे कि स्पेक्टेटर क्लब जिसका जो कैरेक्टर था Roger de Coverley, KitKat club जिसमें Jonathan Swift and Alexander Pope थे, और स्क्रिबलर्स क्लब। तो ये कुछ क्लब जो थे वो उस टाइम पे शुरू हुए। उसके बाद आता है golden age for pamphleting. Pamphleting क्या है? मतलब जो एक एक कागज होता है, कागज में कुछ लिखा हुआ न्यूज या फिर कुछ कुछ एडवर्टाइजमेंट जिसमें दिया जाता है पैम्फलेट, जो आप स्कूलों की दीवारों में देखते हैं कि ये ऑफर है, ये ऑफर है, तो उसको पैम्फलेटिंग कहते थे। और इस एज में पैम्फलेटिंग का भी बहुत ज्यादा यूज हुआ था, इसलिए इस एज को गोल्डन एज ऑफ पैम्फलेटिंग कहा जाता है। उसके बाद एज ऑफ पीरियोडिकल, पीरियोडिकल यानी कि कुछ पीरियड के अंदर एक एक सप्ताह, एक मास और आ, तीन महीने, इन टाइम के दौरान जो न्यूज़पेपर होता था वो पब्लिश होता था। तो जो न्यूज़पेपर पब्लिश हुए थे उसमें थे the Spectator, the Tatler, the Guardian, the Freehold, Examiner, ये सब जो पीरियडिकल थे वो उस एज में छपे थे। अब जो इस एज का जो नेक्स्ट फीचर्स है वो है new morality. New morality which means new sensibility.
यानी कि जो इस एज का जो सेंसिबिलिटी था वो रेस्टोरेशन एज का जो सेंसिबिलिटी था उससे बहुत ज्यादा अलग था और इसको एक तरह से उसका रिएक्शन की तरह देखा जा, जाने लगा। क्योंकि अगर आप रेस्टोरेशन पीरियड का जो सेंसिबिलिटी है और जो मॉरलिटी है उसको अगर आप देखोगे तो वो लोग बहुत ज्यादा इमोरल थे। अगर आप रेस्टोरेशन ड्रामा देखोगे, comedy of manners and restoration tragedy, तो वहां पर इमोरलिटी छाया हुआ था, लेकिन इस एज से मॉरलिटी को वापस एस्टेब्लिश किया गया और कॉमेडी, सेंटिमेंटल कॉमेडी स्टार्ट किया गया था। और उसके रिएक्शन में आप लोगों को पता होगा कि ओलिवर गोल्डस्मिथ ने सी स्टूप टू कॉन्कर लिखा था, which was anti sentimental comedy. उसके बाद violent conflict, conflict of ideas, इस एज में जो आइडियाज था उसका लड़ाई ज्यादा होता था युद्ध के अलावा। तो युद्ध से भी ज्यादा जो बातें हैं, जो दिमाग में जो आइडिया है, उसका लड़ाई ज्यादा होता था। फीचर्स के बाद चलिए अब हम Joseph Addison का जो लाइफ है उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो Joseph Addison जो पैदा हुए थे, तो पैदा हुए थे first May 1672 at Milston and his father was Lancelot Addison. तो उसके जो पिताजी, पिताजी थे, पिताजी का, पिताजी का नाम था लैंसलट एडिसन और वो एक इंग्लिश क्लर्जीमैन थे। उस, उसके बाद एडिसन चार्टर हाउस स्कूल गए थे लंदन में और वहीं पे उनके साथ जो उनका जो बचपन के दोस्त थे और जिस जिनके साथ वो, वो टेटलर किए, स्पेक्टेटर किए, गार्डन किए, उनको वहीं पे मिले थे, जिसका नाम है रिचर्ड स्टील। तो रिचर्ड स्टील को चार्टर हाउस स्कूल में ही वो मिले थे और वो दोनों बचपन के दोस्त थे। Then Addison चले गए Queen's College of Oxford University and उनका जो क्लासिकल जो वर्स है, क्लासिकल कविताएं यानी कि लैटिन कविता या ग्रीक कविता, उनमें एडिसन को बहुत ही ज्यादा महारत हासिल थी। यानी एडिसन लैटिन वर्स और ग्रीक कविताएं, लैटिन कविताएं और ग्रीक कविताओं को खूब अच्छी तरह से पढ़ना जानते थे और उसको इंटरप्रेट कर पाते थे। तो उनकी लाइफ का फर्स्ट ब्रेक आया 1693 में, जब उन्होंने एक पोएट्री लिखी जॉन ड्राइडन के ऊपर। और जॉन, जॉन ड्राइडन आपको पता, पता होगा कि जॉन ड्राइडन एक लिटरेरी डिक्टेटर थे, लिटरेरी उस एज के लिटरेरी बॉस, उस, इसीलिए उस एज को एज ऑफ ड्राइडन भी कहा जाता है। तो जब ड्राइडन के ऊपर उन्होंने कविता लिखी तो जो बड़े-बड़े लिटरेरी फिगर थे उस जमाने के, उ-, उनकी नजरों में एडिसन आ गए और उनको लिटरेरी पर्सनल, लिटरेरी फेवर मिलना चालू हुआ। उनके बाद, उसके बाद उन्होंने लिखा एक पोएट्री पीस ऑफ रिसविक, जो कि विलियम, किंग विलियम थ्री के ऊपर था। और इस कविता को लिखने के बाद ही उनको पॉलिटिकल फेवर मिलने लगा और सरकार की तरफ से उनको 300 पाउंड हर साल का एक पेंशन दिया जाने लगा और इस पेंशन के बदौलत वो यूरोप को यूरोप को घूमने चले गए और सारी यूरोप, इटली, जर्मनी उन्होंने घूमा। लेकिन उसके बाद ही किंग विलियम थ्री का देहांत हो जाता है और उनका जो पेंशन था 300 पाउंड का वो बंद कर दिया जाता है। उसके बाद बैटल ऑफ ब्लेनहेम होता है इंग्लैंड और फ्रांस के बीच, और उस युद्ध में मैलबोरो के ऊपर वो एक कविता लिखते हैं the campaign, और इस कविता को पढ़ने के बाद फिर से उनको पॉलिटिकल फेवर मिलना चालू हो जाता है और वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बन जाते हैं। उसके बाद 1708 टू 1709 वो member of parliament member of parliament बने बोरोग से। उसके बाद उन्होंने टेटलर पब्लिश किया, फिर स्पेक्टेटर, ये पीरियडिकल से, और उसके बाद गार्डियन। फिर उन्होंने दो प्ले लिखी, दो नाटक, एक 1713 में एडिसन रोट कैटो, जो भी जो अभी हम पढ़ने वाले हैं, और उसके बाद द ड्रामर 1718-16 को उन्होंने लिखा। फिर उनका शादी करने का मन किया तो 1716 में वो एक विडो थे, शार्लोटी शार्लोटी डोआजर, वो जो कि काउंटेस ऑफ वारविक थे, उसके साथ उन्होंने शादी की। फिर जो रिटायरमेंट का एज है वो 1718 Addison was forced to resign as Secretary of State because of his poor health. So उनकी जो हाल स्वास्थ्य हेल्थ था वो काफ़ी गिर चुकी थी, क्योंकि जो शादी थी वो शादी ठीक ठाक नहीं चली और उनका जो लास्ट जो दिन थे, आखिरी दिन थे, वो आखिरी दिन उन्होंने कॉफ़ी हाउस और क्लब्स में बिताए थे और उनका देहांत होता है 17 जून 1719 को। तो अब हम लाइफ ऑफ एडिसन से वर्क ऑफ एडिसन के पेज पर आ गए हैं और हम उनकी जो काम है वो काम को अब देखेंगे। तो उनका जो पहला काम था 1693 में poem address to John Dryden था। उसके बाद accounts of the greatest English poets. इस किताब में वो जॉन ड्राइडन को प्रेज करते हैं और हालांकि शेक्सपियर को हटा दिया गया था इसमें से। उनके उसके बाद 1697 को वो लिखते हैं piece of Ryswick and translation of Virgil George Wilkes. फिर आ, वो एक ट्रैवलॉग लिखते हैं। ट्रैवलॉग क्या होता है कि अगर कोई आ, कहीं जगह घूमने जाता है तो उस घूमने जाने के बाद वो घूमने का जो एक्सपीरियंस है उसको एक किताब में डायरी की तरह लिखते हैं, इसको कहते हैं ट्रैवलॉग। तो उनका जो ट्रैवलॉग था वो था remarks on several parts of Italy. उसके बाद 1707 में वो रोजामंड एंड ओपेरा लिखते हैं। फिर 1719 में रिचर्ड स्टील के साथ द टेटलर पब्लिश करते हैं, जिन जिनमें 42 ऐसे उन, उनके थे।
और 1711 में वो द स्पेक्टेटर रिलीज़ करते हैं, जिनमें 2274 जो ऐसे था, वो उन्होंने लिखे थे। फिर उसके बाद एक विजन ऑफ़ मिर्ज़ा जो कि पॉलिटिकल एलिगरी है। उसके बाद 1713 में कैटो जो अभी हम पढ़ रहे हैं, और 1715 में द ड्रूमर लिखा। ड्रूमर के बाद उनका जो लास्ट वर्क था वो था 1716 में पब्लिक क्रेडिट्स और feminization of virtue in market place ये एक पॉलिटिकल एलिगरी है, जहाँ पे जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है उसको क्रिटिसाइज किया गया था। तो चलिए अब ड्रामा में घुसने से पहले हम थोड़ा इसका बैकग्राउंड जान लेते हैं। तो background and basic information of the play Cato. तो कैटो एक ट्रेजेडी है, ट्रेजेडी यानी जिसके लास्ट में जो हीरो है वो मारा जाता है, और इसको लिखा गया था 1712 में और परफॉर्म किया गया था 1713 को 14 अप्रैल को। और ये नाटक का जो स्टोरी है, जो कहानी है, वो एक सच्चे आदमी के ऊपर बेस्ड है जिसका नाम था Marcus Porcius Cato Uticensis, better known as Cato the Younger. और ये एक रोम के रोम के रिपब्लिकन के एक सीनेट थे, सीनेटर थे जो सीनेट में भाषण देते थे। और उसका जो काम था सिविल वॉर के दौरान, जब रोम में सिविल वॉर हुआ था, तब उसको जूलियस सीजर को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया था। तो इसका जो बैकग्राउंड है उसको आप पहले समझ लीजिए, फिर हम इस प्ले का जो समरी है उसमें जाएँगे। तो क्या था, जो रोम जो था, रोमन एम्पायर जो था, जूलियस सीजर के पहले ये रोमन एम्पायर रिपब्लिकन था। अब रिपब्लिकन क्या होता है? रिपब्लिकन यानी जो रोम था वो सीनेट के अंदर आता था और सीनेट से ही सब काम होता था। लेकिन जूलियस सीजर और जो पोम्पे था, जूलियस सीजर और पोम्पे, वो दोनों गॉल को कैप्चर कर लेते हैं और गॉल को कैप्चर करने के बाद सीनेट से उनको ऑर्डर दिया जाता है कि तुम गॉल को छोड़ दो। लेकिन जूलियस सीजर गॉल को छोड़ने के बाद सीधा रोम में अटैक कर देता है। और इस अटैक के दौरान जो कैटो थे, कैटो जूलियस सीजर के अगेंस्ट में खड़े हुए थे। जूलियस सीजर ने कहा था कि अगर कैटो सरेंडर कर दे तो मैं कैटो को माफ कर दूँगा, लेकिन कैटो सरेंडर नहीं होते और अल्टीमेटली उनको सुसाइड करना पड़ता है। तो ये था प्ले का बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन। इस इस प्ले में एक प्रोलोग है और प्रोलोग को लिखा है अलेक्जेंडर पोप ने, और इस प्ले में एक एपिलॉग भी है, उसको लिखा था सैमुअल गार्थ ने। बाद ये जो प्ले है वो परफॉर्म किया गया था थिएटर रॉयल, जो कि ड्यूरी लेन में था। और आप आप लोगों को पता होगा कि एलिजाबेथन एज के बाद जो पहला सबसे बड़ा थिएटर था वो था थिएटर रॉयल, जो कि ड्यूरी लेन में था। ये प्ले इनिशियली एक फ्लॉप प्ले था इंग्लैंड में, लेकिन इस प्ले को अमेरिका में बहुत ही ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिला और अमेरिका में ये सुपरहिट था, क्योंकि अमेरिका का जो अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ था और अमेरिकन इंडिपेंडेंट वॉर्स, इसमें इसका एक बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस था। जो सोर्स था प्ले का वो था प्लूटार्क लाइव्स और और ये प्लूटार्क लाइफ से ही आ, लिया गया था एडिसन के द्वारा। तो चलिए अब समरी को देखते हैं। तो इस प्ले का जो समरी है, तो प्ले शुरू होता है कैटो के दोनों बेटे मार्कस और पोर्शियस से, और मार्कस और पोर्शियस आपस में डिस्कस करते हैं कि ये जो दिन है सिविल वॉर के, जब जूलियस सीजर अटैक कर रहा है रोम पे, वो दिन बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि ये पॉसिबल है कि रोम रहे और ना रहे। रोम रहे मतलब कैटो रहे और रोम रहे रिपब्लिक रहे, और रोम ना, ना रहे मतलब जूलियस सीजर के अंडर में आ जाए। उसी वक्त एक जो और सीनेटर हैं वो सेम्प्रोनियस घुसते हैं स्टेज में, और सेम्प्रोनियस बोलते हैं कि बोलते हैं वो पोर्शियस को नहीं लाइक पसंद नहीं करते, और क्योंकि सेम्प्रोनियस ने कैटो से कहा था कि अपनी जो बेटी है मर्शिया उसका हाथ उनको दे दे, लेकिन कैटो ने मना कर दिया था इस इससे उसकी शादी कराने के लिए, इसीलिए उनको ये बहुत ही ज्यादा क्रिटिसाइज करता है और कहता है कि वो ऊपर ऊपर से तो कैटो के साथ है, लेकिन अंदर से वो सीजर के साथ है, जूलियस सीजर जो अटैक करने वाला है। और सीजर ने इस सेम्प्रोनियस से वादा किया है कि जब वो जंग जीत जाएगा कैटो से, तब मर्शिया को वो इसके हाथ दे देंगे। उसके बाद सिफैक्स आता है और जुबा आता है। जुबा जो है वो नुमिडिया के प्रिंस है और जुबा मर्शिया से प्रेम करता है और इसीलिए जुबा केटो के साथ है। और जब सिफैक्स बोलता है कि आप आप कैटो कैटो के खिलाफ हो जाओ और कैटो के खिलाफ आक्रमण कर दो, तब जुबा कहता है कि नहीं, मैं कैटो के खिलाफ आक्रमण नहीं करूंगा। और सिफैक्स को बोलता है कि अगर तुम ये करे तो मैं भी बता दूंगा कैटो को, क्योंकि ये मर्शिया से बहुत ज्यादा प्यार करता है। स्टेज में उसके बाद मर्शिया और लूसिया आता है। मर्शिया है जो कैटो है उसकी बेटी, और पोर्शिया और मार्कस की बहन, और जो ये लूसिया है वो लूसियस की बेटी है। लूसियस एक और सीनेटर है। और जुबा कहता है, जुबा जो प्रिंस ऑफ न्यूमीडिया है मर्सिया से, कि वो उससे प्यार करता है, लेकिन मर्सिया उसको रिजेक्ट कर देती है क्योंकि बोलती है कि अभी उस टाइम पे उसको अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि सिविल वॉर चल रहा है रोम पे, तो अभी उस ये टाइम नहीं है प्यार व्यार करने का, तो इसीलिए उसके उसके जो पापा है वो कभी नहीं मानेंगे, सो इसीलिए उसको रिजेक्ट कर देता है। उसके बाद आ, आ, लूसिया उसको बोलते हैं कि क्यों तुम इस, इसके साथ ऐसा बर्ताव करते हो, तो फिर वो बोलता है कि इसका कोई चांस नहीं है क्योंकि उनके जो पापा है वो कभी नहीं मानेंगे इस रिश्ते को लेकर। उसके बाद एक्ट टू शुरू होता है और एक्ट टू में कैटो सीनेट में एक अपना भाषण देता है और सीनेट दो गुटों में भाग हो जाता है। एक गुट में रहता है लिसियस एंड दूसरे गुट में रहता है सेम्प्रोनियस। लिसियस वो लिसियस लिसियस बोल रहे थे कि हम आक्रमण नहीं करेंगे जूलियस सीजर को, क्योंकि ऑलरेडी इतना ज़्यादा खून खराबी हो चुका है। वहीं सेम्प्रोनियस बोल रहा था कि हम आक्रमण करें सीजर के ऊपर। कैटो दोनों को ही रिजेक्ट करते हैं और कैटो कैटो बोलते हैं कि हमें प्रिपेयर रहना है बस। और तभी एक मैसेंजर आता है डेसियस नाम करके, और मैसेंजर बोलता है कि जूलियस सीजर ने उसको भेजा है और जूलियस सीजर ने बोला है अगर कैटो सरेंडर करते हैं तो उसको, उसका जो जान है वो उसको बख्श देंगे। लेकिन कैटो ये नहीं मानता और कैटो सीनेट से चला जाता है। फिर उसके बाद उसके बाद सेम्प्रोनियस एंड सिफेक्स जुबा को बोलते हैं कि वो कैटो के खिलाफ हो जाए और कैटो के खिलाफ होके जब कैटो हार जाएगा तो उसकी बेटी को वो इजीली शादी कर सकता है। जुबा लेकिन इससे भड़क जाता है और बोलता है कि अगर वो पहले राजा बनता है तो वो सिफेक्स को अपने पद से हटाएगा। फिर उसके बाद सेम्प्रोनियस और सिफेक्स एक साथ मिलकर साजिश करते हैं कि कैसे वो कैटो की जो बेटी है उसको किडनैप करेंगे। उसके बाद एक्ट थ्री में मार्कस जो है पोर्शियस से बोलता है कि वो लूसिया को लूसिया को जाकर बोल दे कि मा, मार्कस कितना प्यार करता है लूसिया से। पोर्शिया जाकर लूसिया से कहता है कि मेरा भाई तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन पोर्शियस भी लूसियस से उतना ही प्यार करता है, तो इसीलिए और लूसिया प्यार करती है पोर्शियस से। सो लूसिया बोलता है कि मार्कस का दिल नहीं तोड़ सकते, अगर मार्कस का दिल तोड़ दिया तो वो पोर्शियस को लूसिया को मार डालेगा, इसलिए वो बोलता है कि ये हमारी आखिरी मीटिंग है और अब हम कहीं नहीं मिलेंगे। उधर जो सेम्प्रोनियस है वो जो कैदी है वो वो कैदी को बोलते हैं कि कैटो को मार दे जाकर, लेकिन इसका जो प्लान का वो अंदाजा है वो कैटो को मिल जाता है और कैटो वो जो कैदी हैं उन लोगों को डेथ पनिशमेंट दे देता है, इसलिए वो सब मा, मारे जाते हैं। और सेम्प्रोनियस और सिफेक्स प्लान करते हैं कि वो जुबा का जो बेस है वो वो बेस लेंगे जुबा का और जुबा बनकर वो जाएंगे और मर्शिया को किडनैप कर लेंगे। उसके बाद एक्ट फोर में सेम्प्रोनियस जाता है मर्शिया को किडनैप करके जुबा का बेस लेके, लेकिन जुबा को पता चल जाता है और जुबा और सेम्प्रोनियस के बीच में एक बहुत ही बड़ा घमासान हो, जा, हो जाता है, युद्ध होता है। उसमें जुबा को जुबा ने सेम्प्रोनियस को मार देता है और उस टाइम पे मर्शिया सेम्प्रोनियस जो कि नकली जुबा बना हुआ था उसको देखकर बहुत रोती है और अपना प्यार का इजहार करती है कि कितना वो जुबा को प्यार करती है। और जुबा ये देख लेता है और जुबा बोलता है कि अब तो मानूंगी ना कि अब तो तुम हमें प्यार करती हो, तो ये तो ये उसको हाँ कहता है और बोलता है कि जाओ युद्ध लड़ो और युद्ध से विजयी होकर आओ।
उधर उसी एक्ट में मार्कस और सिफेक्स के बीच बहुत ही ज़्यादा बड़ा युद्ध होता है और उसमें मार्कस और सिफेक्स, मार्कस सिफेक्स को मार देते हैं और उसी युद्ध में मार्कस भी इतना जख्मी हो जाता है कि मार्कस खुद भी मर जाता है। और इस घटना इस घटना से प्ले बहुत ही ज़्यादा मोड़ ले लेता है क्योंकि कैटो का एक बेटा अब मर चुका है और एक बेटा ज़िंदा है। In the last act Cato suicide कर लेता है और पोर्शिया से लूसिया की शादी कर देता है और मर्सिया से जुबा की। और वो बोलता है कि जो मार्कस ने जो बलिदान दिया था वो बलिदान कभी व्यर्थ नहीं जाता। लेकिन कैटो को यह भी मालूम होता होता है कि अब उसकी कोई खैर नहीं क्योंकि सीजर आ चुका है रोम में और सीजर पहले ही उसको मारेगा, तो इसीलिए कैटो अपने आप को खंजर भोंक लेता है और सुसाइड कर लेता है और ये इस इस दोनों कपल की शादी हो जाती है। तो ऐसे ही ये ड्रामा खत्म होता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि सब्सक्राइब के बिना ये चैनल मतलब मुझे मोटिवेशन नहीं मिलता। तो please do subscribe this channel for more videos coming up. Thank you so much.